नमस्ते छात्रों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel IndiaOldDays में। और इस वीडियो में हम हड़प्पा स्थल राखीगढ़ी के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए छात्रों, राखीगढ़ी को पढ़ने से पहले हमने सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख नगर और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इम्पोर्टेंट नोट्स और जो भारतीय इतिहास का काल विभाजन है इनके बारे में पढ़ लिया है। तो पढ़ते हैं राखीगढ़ी के बारे में। और राखीगढ़ी को पढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें। तो देखिए राखीगढ़ी, राखीगढ़ी हरियाणा में सरस्वती नदी या दरस्वती नदी के किनारे स्थित है। और जो सरस्वती नदी है इसका जो वर्तमान नाम है वह है घग्गर नदी, अर्थात अब सरस्वती नदी मर चुकी है, वो उसका नाम मृतप्राय नदी भी है या फिर लेटी हुई नदी। और ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि भाई सरस्वती के स्थान पर अब कौन सी नदी बहती है, वो है घग्गर नदी। राखीगढ़ी की खोज उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में रफीक मुगल ने की थी। तो राखीगढ़ी की खोज किसने और कब करी? राखीगढ़ी की खोज रफीक मुगल ने उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में की। राखीगढ़ी के उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे ईस्वी में अमरेंद्र नाथ ने किया। तो राखीगढ़ी के उत्खनन का कार्य किसने किया? अमरेंद्र नाथ ने। कब किया? उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में। तो राखीगढ़ी कहाँ पर है? हरियाणा में। नदी कौन सी? घग्गर, प्राचीन नाम सरस्वती नदी। और खोज किसने करी राखीगढ़ी की? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में रफीक मुगल ने। और राखीगढ़ी के उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे ईस्वी में अमरेंद्र नाथ ने। राखीगढ़ी से लघु मुद्रा मिली है जिस पर मातृ देवी की मूर्ति का चित्र प्राप्त हुआ है। तो राखीगढ़ी के बारे में महत्वपूर्ण जो सूचना है ये है कि यहाँ से एक लघु मुद्रा मिली है और इस पर मातृ देवी की मूर्ति का चित्र है। धोलावीरा के बाद में भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है, वह है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? धोलावीरा। और इसके बाद जो राखीगढ़ी नामक स्थल है, ये दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। धोलावीरा के बारे में हमने पहले पढ़ा है, वहाँ पे देखिएगा। यहाँ से मिले मकानों में पत्थर का प्रयोग हुआ है। राखीगढ़ी के जो मकान हैं वो पत्थर के बने हुए हैं। अब देखिएगा राखीगढ़ी से मिले कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य। तो राखीगढ़ी में लोगों के आने जाने के लिए बने हुए मार्ग, जल निकासी की प्रणाली, बारिश का पानी एकत्र करने का विशाल स्थान, कांसा सहित कई धातुओं की वस्तुएं भी मिली हैं। राखीगढ़ी सिंधु घाटी सभ्यता का भारतीय क्षेत्रों में धोलावीरा के बाद दूसरा विशालतम ऐतिहासिक नगर है। और राखीगढ़ी से प्राक हड़प्पा एवं परिपक्व हड़प्पा युग, इन दोनों कालों के प्रमाण मिले हैं। तो प्राक हड़प्पा, हड़प्पा से पहले का, परिपक्व हड़प्पा अर्थात हड़प्पा कालीन। तो राखीगढ़ी से प्राक हड़प्पा और परिपक्व हड़प्पा दोनों कालों के प्रमाण मिले हैं। यहाँ से मातृ देवी अंकित एक लघु मुद्रा प्राप्त हुई है। ये इम्पोर्टेंट साक्ष्य है जो आपको ध्यान में रखना है कि भाई एक लघु मुद्रा जिस पे मातृ देवी का चित्र अंकित है वो कहाँ से मिली है? राखीगढ़ी से मिली है। राखीगढ़ी से महत्वपूर्ण स्मारक एवं पुरावशेष भी प्राप्त हुए हैं, जिनमें दुर्ग प्राचीर, अन्नागार, स्तंभ युक्त विथिका या मंडप, जिसके पार्श्व में कोठरियां भी बनी हुई हैं। ऊंचे चबूतरे पर बनाई गई अग्निवेदिकाएं भी प्रमुख हैं। राखीगढ़ी से लगभग सत्तर समाधान मिले हैं, जिनमें से एक समाधान को प्रेमी युगल का समाधान कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है कि प्रेमी युगल का समाधान कहाँ से मिला है, वो आपका राखीगढ़ी। और ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि भाई राखीगढ़ी से जो समाधान मिले हैं उनका वो कैसे हैं, वो हैं युगल आकार के, युगल समाधान मिले यहाँ से। तो राखीगढ़ी से मिले समाधानों की विशेषता है प्रेमी युगल समाधान। तो देखिए देखिएगा छात्रों, यहाँ पर हमने राखीगढ़ी के बारे में पढ़ा और आगे भी हम सिंधु घाटी सभ्यता के जो महत्वपूर्ण स्थल हैं उनके बारे में और भी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इसके लिए आपको हमारा YouTube channel India old days subscribe करना पड़ेगा ताकि आपको नए नए वीडियो प्राप्त हो सके। धन्यवाद।